UPTET 2021 और ctet 2021 में जिन अभ्यर्थियों को सफलता नहीं मिली है उनको अगले ctet और UPTET का इंतजार होगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगला UPTET कब तक हो सकता है। आप लोग प्लीज़ लास्ट तक बने रहिएगा इस वीडियो के साथ बिना स्किप किए हुए। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Wisdom Master चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, यूपी उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा आयोजित की जाने वाली UPTET की परीक्षा वर्ष में बस एक ही बार आयोजित की जाती है और इसके लिए परीक्षा कराने वाली संस्थाएं यानी पीएनपी के द्वारा जो पिछले वर्षों में UPTET की परीक्षा का आयोजन किया जाता रहा है, उसके अनुसार पीएनपी के द्वारा जुलाई मंथ से ही UPTET की तैयारियां शुरू कर दी जाती हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पीएनपी UPTET के लिए सबसे पहले शासन से परमिशन लेता है, तो ये सभी कार्रवाइयाँ जुलाई मंथ से प्रारंभ कर दी जाती हैं और अगस्त तक वो सभी चीज़ें पीएनपी कंप्लीट कर लेता है। उसके बाद से सितंबर से ऑफिशियल NOTIFICATION पीएनपी के द्वारा जारी कर दिया जाता है। सितंबर से अक्टूबर तक, मतलब कि अगर लास्ट सितंबर में आवेदन प्रारंभ हुए तो अक्टूबर के फर्स्ट वीक या से सेकेंड वीक तक आवेदन पीएनपी के द्वारा लिए जाते हैं। आवेदन कंप्लीट होने के बाद से इसकी जो परीक्षा वो नवंबर मंथ में हर हाल में विगत वर्षों में पीएनपी के द्वारा आयोजित की जाती रही है। तो इस बार भी उम्मीदें हैं कि पीएनपी UPTET 2022 की तैयारियां जुलाई से प्रारंभ कर देगा। अगस्त तक इसके लिए परमिशन और जो भी कार्रवाइयाँ होती हैं वो सब कंप्लीट करने के बाद से सितंबर से इसके लिए NOTIFICATION जारी होने की प्रबल संभावना है। अक्टूबर तक आवेदन हो जाएगा और नवंबर में हर हाल में UPTET 2022 की परीक्षा पीएनपी के द्वारा आयोजित करा ली जाएगी। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। ऐसे ही UPTET, ctet, super TET related update पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। Thank you.